क्या आप भी परेशान हैं उस न्यूज से जो आपको दिख रही है स्क्रीन पर? क्वेश्चन यह है कि क्या एग्जाम्स पोस्टपोन होंगे? क्या जून या मई का अटेम्प्ट इलेक्शन की वजह से पोस्टपोन होगा? हाँ कि ना, आज देखेंगे इस वीडियो में। चलती है, आगे बढ़ते हैं। वीडियो को बस लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आज जो हम आपको बताने वाले हैं वो होने वाला है सच, ना कि कोई वहम, ना कि कोई अजम्पशन, सिर्फ और सिर्फ सच। सर सबसे पहले इसमें आते हैं कि आखिरकार यह मुद्दा चल क्यों रहा है एग्जाम पोस्टपोन होने का। What is the reason? Sir the reason is very simple, the reason is election. ठीक है कि सर इस बार जो जनरल इलेक्शंस की डेट्स हैं और जो एग्जामिनेशन की डेट है वो कर रही है कोइंसाइड। और सबसे बढ़िया बात यह है कि इलेक्शन की डेट अभी तक आई भी नहीं है। यस, सही सुना आपने, इलेक्शन की डेट अभी तक आई भी नहीं है। तो सर ये यूट्यूब पर इतने सारे गुरुज गुरुज अभी इसे कैसे बोल रहे हैं कि एग्जाम पोस्टपोन होने वाले हैं? सर ये एक टैक्टिक्स लगा रहे हैं, मैं आपको समझाता हूं क्या। देखिए सर, ये जो एग्जाम्स होते हैं ना, ये जो एग्जाम्स जो इलेक्शंस होते हैं, इलेक्शंस की जनरली डेट इलेक्शन से एक महीना पहले आती है। एक्सपेक्टेड ये है इस बार कि इलेक्शंस की डेट्स होंगी थर्टींथ ऑफ मार्च, तो डेट्स आने की। तो अगर थर्टींथ ऑफ मार्च को डेट्स आती हैं तो इलेक्शन लगभग लगभग सात फेजेस में होता है। तो अगर आप चार दिन के हिसाब से कर लो हर फेज को कंप्लीट होने में, तो लगभग अट्ठाईस दिन, मतलब तीस दिन आपको लगभग एक महीना लगेगा इलेक्शन कंप्लीट करने में प्रोसेस। और जब डेट डिक्लेयर होती है उससे एक महीना बाद इलेक्शन होते हैं। तो अगर तेरह मार्च को डेट डिक्लेयर होती है तो तेरह अप्रैल से अप्रोक्सीमेशन है कि इलेक्शन शुरू होंगे। अब अगर यही इलेक्शन तीस दिन सर्वाइव करते हैं ऑल इंडिया बेसिस पे, क्योंकि हमारे एग्जाम भी ऑल इंडिया बेसिस पर होंगे, तो तेरह मई तक ये सारे एग्जाम खत्म होंगे। अब प्रॉब्लम यह है कि इसी टाइमलाइन के बीच में यहां पर आ रहे हैं आपके सीए इंटर और सीए फाइनल के एग्जाम की डेट्स। तो बच्चे सोच रहे हैं क्या एग्जाम पोस्टपोन होगा। चलो हम आपको इस बात का जवाब दे देते हैं। आंसर इज यस या मे बी नो। बट बात एक मेरी ये समझो, अगर एग्जाम पोस्टपोन हो भी गए तो कितने दिन से होंगे? मात्र चौदह या पंद्रह दिन से। और अगर उस चीज के लिए तुम आज से सोच रहे हो और पढ़ नहीं रहे हो ये सोच के कि जब एग्जाम की डेट फाइनल हो जाएगी तब मैं पढ़ूंगा, तो आप तो वैसे भी दस दिन बर्बाद कर दोगे। तो अगर चौदह दिन एग्जाम पोस्टपोन हो भी गए दो हफ्ता, दस दिन तो तुमने बर्बाद कर दिए, तो बचे तो चार दिन। इससे अच्छा अगर तुम इस चीज से उभर नहीं पा रहे हो तो तुम दिन में तीस मिनट निकाल लो, जिसमें तुम बैठ के दिन भर यही सोचो तीस मिनट निकाल के एवरी डे कि हाँ एग्जाम अगर पोस्टपोन होंगे तो मेरा प्लान कैसे होगा। लेकिन तीस मिनट से ज्यादा इस बारे में मत सोचो, क्योंकि अभी तक कुछ हुआ नहीं है।
Coming back to the question sir, क्या ये पॉसिबिलिटी है कि एग्जाम पोस्टपोन होंगे? द आंसर इज यस, लेकिन सिर्फ इंटरमीडिएट और फाइनल के, फाउंडेशन के एग्जाम्स पर कोई असर नहीं पड़ेगा। दैट इज, अगर मेरी इलेक्शन की डेट जो आने वाली है वो यही आने वाली है तो सर लेट्स से अगर 13 मार्च को इलेक्शन की डेट आई नहीं, इलेक्शन की डेट जाके आई 20 मार्च को, तो, तो 20 अप्रैल के पहले, मतलब फिर तो इलेक्शन 20 अप्रैल से शुरू होगा, ठीक है। अब 20 जितना ये 13 मार्च के बियॉन्ड जाएगी डेट, ठीक है, जितना बाद में जाएगी, ठीक है, उतना ज्यादा चांसेस बढ़ते चले जाएंगे सीए एग्जाम्स के पोस्टपोन होने के। लेकिन सिर्फ इंटरमीडिएट और फाइनल के, फाउंडेशन के एग्जाम्स जैसे हैं वैसे ही रहेंगे, क्योंकि वो वैसे भी 20 जून ऑनवर्ड शुरू होने वाले हैं, तो उसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो कंक्लूजन इस डिस्कशन का इतना है कि एग्जाम पोस्टपोन होने के 92% चांसेस हैं डिले के। 13 मार्च तक इस चीज पर और क्लैरिटी आ जाएगी। इंस्टीट्यूट की एक मीटिंग भी है 8-10 मार्च के आसपास, ठीक है, तो वो चीज क्लैरिटी मिल जाएगी। बट अभी क्या है सर, अभी ये समझिए कि रीजन इलेक्शन है, ओके, लेकिन डेट्स तो ऑलरेडी आ चुकी है ना, इवन मॉक टेस्ट की डेट आ चुकी है, तो आप अपनी प्रिपरेशन को होल्ड मत करिए। अगर डेट्स डिले होती हैं एग्जाम, अच्छा है ना, इसी चैनल पर और रिवीजन करेंगे। और फोर्थ मार्च जो कि कल है, मैं अपना डिटेल्ड प्लान आपके साथ लेके आ रहा हूं कि मैं क्या करवाने वाला हूं आपको, कैसे रिवाइज करने वाले। वैसे भी हमारे रिवीजन चल ही रहे हैं, बट डिटेल प्लान के साथ कि ये रिवीजन कब तक चलेंगे, क्या चलेंगे, सारी चीजें हम आपको कल फोर्थ मार्च को बताने वाले हैं शाम को सात बज के पंद्रह मिनट पर। तो I take your leave for now with a question, exam will be postponed, इसके आगे एक क्वेश्चन मार्क है, बट जिस चीज के आगे क्वेश्चन मार्क ये नहीं है, नहीं होना चाहिए। क्या आप अभी टाइम वेस्ट करेंगे? क्योंकि अगर आप टाइम वेस्ट करते भी हैं तो एग्जाम पोस्टपोन होने के बाद भी आप पास नहीं कर पाएंगे। So this is your educator CSC S Shantam Gupta, India's number 1 educator for law, signing off. Thank you so much for watching. अगर कंटेंट अच्छा लगा तो नीचे कमेंट जरूर करना। Thank you so much, bye bye, see you, tata.